Hey guys, this is sarfesir and welcome to my YouTube channel. तो फिलहाल अभी आपके सामने class12 के vector अलजेब्रा का एक बेहतरीन सा क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि एक लाइन का इक्वेशन मालूम करना है, और वो इक्वेशन दो तरीके से, एक vector equation, दूसरा है Cartesian equation. क्वेश्चन में हमारा जो कह रहा है कि एक लाइन का vector and Cartesian equation find करना है, कब? जब वह किसी दो पॉइंट से पास कर रहा है। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो हमेशा याद रखिएगा, अगर मान लो कोई एक लाइन किसी एक पॉइंट और किसी दूसरे पॉइंट के पैरेलल हो, मतलब नहीं समझे ना, मैं कहना चाह रहा हूं कि कोई एक लाइन एक पॉइंट से पास कर रहा है और दूसरे पॉइंट के पैरेलल हो, तो उस केस में हम जो लिखते हैं vector R equal A plus lambda B. ये आपका जो मैं बोल रहा हूं ये आपका पासिंग पॉइंट है। कौन सा पॉइंट है? Passing point. और ये जो आप देख रहे हो ये पैरेलल पॉइंट, ठीक है। कहीं पर अगर मान लो कि एक पासिंग पॉइंट दे रहा है और एक पैरेलल पॉइंट दे रहा है, तो आप ये लिखोगे vector R equal A plus lambda B. But अगर कोई लाइन दो पॉइंट से पास कर रहा है तो उस केस में हम जो vectorequation निकालते हैं vector R equal A plus lambda B minus A. ये किसके लिए है? दो पॉइंट पास जब करता हो, दो पॉइंट से अगर कोई लाइन पास करे तो इसके लिए ये हमारे पास इक्वेशन है। बातें समझ में आ रही है? तो अब चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। Vector एंड Cartesian equation मालूम करना है जो कि पास कर रहा है दो पॉइंट से, one two minus four and three zero minus three. मतलब ये हमारा क्या है कि पासिंग पॉइंट्स जो मेरे को कह रहा है, गौर फरमाइएगा, पासिंग पॉइंट्स मान लो ए आपका हो गया क्या, one two minus four and B क्या मान लो थ्री जीरो माइनस थ्री। क्लियर है? ये पासिंग पॉइंट से। अब इस दो पॉइंट से पास कर रहा है तो मेरे को लाइन का इक्वेशन मालूम करना है। क्या फॉर्मूला अप्लाई करेंगे आप देख सकते हो, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। ये vectorequation हुआ कब? जब दो पॉइंट से पास कर रहा हो। तो हम क्या लिख सकते हैं, क्या vectorequation, vectorequation vector R equal A plus lambda B minus A. Clear है? गौर फरमाइएगा। तो vector आर इक्वल ए का मतलब क्या हुआ, वन टू माइनस फोर है ना, तो वन टू माइनस फोर कोई एक पॉइंट है और वो किसी स्पेस में अगर लोकेट किया गया है तो आप उसका positionvector जो ब-, बताओगे वो होगा one I plus two J minus four K. बातें समझ में आई? मैं कहना चाह रहा हूं कि अगर कोई पॉइंट है, वो स्पेस में रखा हुआ है, तो उसका positionvector जो होगा आई जे के में। नहीं बात समझ में आ रही है मैं क्या कर रहा हूं? जैसे यही देख लो ना, one two minus four space में है तो उसका positionvector one I plus two J minus four K plus lambda B minus A, तो थ्री माइनस वन क्या होगा टू, तो यानी कि positionvector टू आई। क्लियर है? फिर प्लस जीरो माइनस टू तो minus two J, minus three plus four क्या हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस फोर मतलब प्लस के। यानी कि आप जरा गौर फरमा सकते हो, ये मेरे को क्या आया, vectorequation आया। और एक हमारा आंसर ये भी होता है क्योंकि हमें vectorequation भी मालूम करना है। फिर उसके बाद क्या मालूम करना है, cartesianequation. बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं बता, बातें बता रहा हूं, और ये ऐसे क्वेश्चंस जो होते हैं अक्सर आपके ट्वेल्थ के फाइनल बोर्ड में पूछे जाते हैं। Vector से कार्टेशियन कैसे कन्वर्ट करोगे, कार्टेशियन से Vector कैसे कन्वर्ट करो। तो जरा गौर फरमाओ, ये मेरे को vectorequation आ गया, क्लियर है। अब इस vectorequation से मेरे को कहां जाना है, कार्टेशियन में जाना है। क्या करेंगे, वही बात सिखा रहे हैं, गौर फरमाइएगा। तो यहां पे आर जो हमारा positionvector है उसको हम कुछ मान लेते हैं। क्या मानेंगे, let vector R equal X I plus Y J plus Z K. अब मैं बताना चाहूंगा क्यों मैंने माना, इसलिए ये माना क्योंकि मेरे को cartesianequation मालूम करना है, मतलब इक्वेशन मालूम करना है। और इक्वेशन हमेशा जब हम थ्री डी पढ़ रहे हैं तो एक्स वाई जेड होना चाहिए, मतलब एक्स वाई जेड के अलावा और कुछ नहीं। तो हमने आर को क्या मान लिया, X I plus Y J plus Z K. अब जरा गौर फरमाओ, आर के बदले लिख दो X I plus Y J plus Z K that equal, ये जो कहते हो I plus two J minus four K, अब प्लस इस लैम्डा से दोनों को मल्टी, तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, क्या होगा two lambda I minus two lambda J अब प्लस लैम्डा के। क्लियर है बातें, ऐसा होगा यहाँ पे। अब जरा गौर फरमाइएगा, अब मैं आगे क्या बताना चाह रहा हूं, इसको X I plus Y J plus Z K रहने दीजिए, और यहां पे करिए क्या कि आई वाला जो टर्म है उसको एक साथ लिख दो, मतलब क्या कि आई कॉमन लेकर, तो I plus two lambda I में जब आप आई कॉमन लोगे तो one plus two lambda I ऐसा हो जाएगा, फिर प्लस अब जे वाला एक साथ लिख दो, तो जे जब इसमें कॉमन लोगे तो क्या आएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, और यहाँ पर जे जब कॉमन लोगे तो माइनस टू लैम्डा। क्लियर है। फिर उसके बाद के वाला टर्म देख लो, यहाँ माइनस फोर के, यहाँ प्लस लैम्डा है, तो आप प्लस में अगर के कॉमन लोगे तो यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा और प्लस लैम्डा के। क्लियर है बातें। Now equating both side, now इक्वेटिंग। अब दोनों साइड मैं क्या कर रहा हूं, इक्वेट कर रहा हूं। स्पेस यहां नहीं है, मैं अब इधर ले देता हूं, ठीक है। तो इसको इरेज करते हैं, फिर इसके बाद लिखते हैं। अब जरा गौर फरमाइएगा, एक बात हमेशा याद रखिएगा, इक्वेट का क्या मतलब? इक्वेट का मतलब होता है कि आई को आई के साथ इक्वेट करना, जे को जे के साथ इक्वेट करना एंड के को के के साथ इक्वेट करना। बातें समझ में आ रही है ना? तो जरा गौर फरमाइए, यहां पर एक्स आई है, आई वाला टर्म, और यहां पे क्या है, one plus two lambda into I. तो मतलब एक्स को एक्स के साथ इक्वेट करेंगे ना, तो मैं आपको बता दूं, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, X I equal one plus two lambda I, one plus two lambda I, clear है। अब हम इसको क्या, आई से आई वाला टर्म, यहां आई है, यहां आई है, तो आई I finish, तो क्या लिख सकते हैं, x equal one plus two lambda. तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, एक्स माइनस वन, वन जब इधर आएगा तो minus one by two equal lambda, ऐसा होगा या नहीं होगा? देखिए तो जरा, x minus one by two equal one इधर आएगा माइनस वन, आई इंटू में टू है, इधर आएगा तो डिवाइड, क्लियर है। चलिए आगे देखिए, अब y वाले को, तो वाई जे बराबर इतना होगा, यानी कह सकते हैं क्या, y equal, y equal two minus two lambda, two minus two lambda. तो मैं इसको फिर लिख सकता हूं y minus two by minus two that equal lambda, clear है। फिर आगे जरा गौर फरमाइए, अब जेड बाकी जेड की मैं अगर बात करूं, मैं यहां लेता हूं जेड वाला टर्म, दिख रहा है। चलिए अगर मैं जेड की बात करूं तो जेड इक्वल क्या लिखेंगे, जेड इक्वल हो जाएगा minus four plus lambda, minus four plus lambda, clear है। तो माइनस फोर को जब इधर ले आएंगे तो क्या आएगा, z plus four equal lambda. अब आप जरा गौर फरमाओ, यहां भी लैम्डा है, यहां भी लैम्डा है और यहां भी लैम्डा है। यहां पर तीनों इक्वेशन में लैम्डा, मतलब सब लैम्डा, जब ये भी लैम्डा का वैल्यू है, ये भी लैम्डा का वैल्यू है, ये भी लैम्डा का वैल्यू है, मतलब कहना क्या चाह रहा है, कहना ये चाह रहा है कि x minus one by two that equal y minus two by minus two that equal z plus four, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन। और हमारा ये जो आया ये आपका this is the required Cartesian equation. ये क्या हमारा Cartesian equation है और हमें यही आंसर लाना था जो कि आ गया। उम्मीद है आपको बातें समझ में आई। समझ में आई तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के बीच शेयर करिए और साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करिए। देखिए मैं फिर से आपको पुरानी बातें बताना चाहूँगा।
हमेशा याद रखिएगा, पूछता ही है ऐसा क्वेश्चन आपके फाइनल बोर्ड में, vector से कार्टेशियन, कार्टेशियन से vector, vector से कार्टेशियन, कार्टेशियन से vector. तो vectorequation अगर आप मालूम कर लेते हो किसी एक पॉइंट से अगर पास करता है तो vector r equal a plus lambda b, लेकिन दो पॉइंट से पास करता है तो vector r equal a plus lambda b minus a. जब आप vectorequation मालूम कर लेते हो तो vector से कार्टेशियन जाना कितना आसान है, बिल्कुल आसान है। आर को क्या कर लो, X I plus Y J plus Z K मान लो, ठीक है। अब कहोगे क्यों मान रहे हैं सर, तो इसलिए मान रहा हूं क्योंकि इक्वेशन जब भी होता है ना एक्स वाई जेड के फॉर्म में होता है, इक्वेशन जो हमारा एक्स वाई जेड के फॉर्म में होता है। और जब हमने मान लिया तो उधर क्या करो, आई वाले को एक साथ कर दो, जे वाले को जे एक साथ कर दो, जेड वाले को एक साथ कर दो। फिर क्या करना है, आई को आई के साथ इक्वेट करो और उससे लैम्डा निकाल दो, मैंने लैम्डा निकाल दिया। जे वाले को जे के साथ करो, उससे लैम्डा निकाल दो, मैंने निकाल दिया। के वाले को के के साथ करो, उसके बाद लैम्डा निकाल दो, आपको आ जाएगा। पता यह चलेगा कि सारा का इक्वेशन, सारा का सारा टर्म जो है लैम्डा के इक्वल है। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं ना कि एक ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म आपस में इक्वल होगा और यही हमारा cartesianequation होता है। तो उम्मीद है बातें आपको समझ में आई। तो वंस अगेन आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि सेशन अगर अच्छा लगा तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के भी शेयर करिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि जब ऐसा वीडियो आपके मैं जब भी अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन मिले और आप उस वीडियो का लुत्फ उठाएं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए video में नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।